वेल गाइस, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे खासे होंगे और भले चंगे होंगे। वेल बात करेंगे आज इस वीडियो में बिग बुल और Bob biswas को लेकर। दोनों में नजर आ रहे हैं Abhishek Bachchan. कंपेयर करेंगे इनकी दोनों बेस्ट फिल्मों को जो कि आई है लास्ट दो सालों के अंदर अंदर। वेल दोनों की फिल्म, दोनों की दोनों एकदम बेस्ट है। सबसे पहले बात करते हैं Bob biswas को लेकर, a killer of a story. Well film काफ़ी अच्छी है और जितनी तारीफ़ की जाए कम है। फिल्म के लीड एक्टर और एक्ट्रेस दोनों ने ही अच्छा काम किया है, चाहे वो Abhishek Bachchan हो या फिर Chitrangada Singh. दोनों के दोनों मुझे पसंद आए। खासतौर पे मेरे को इनकी जो नज़र बोलते हैं ना, एक स्पेशल करेक्टर जो मेरे को पसंद आया वो था कालिदा का। वेल फिल्म काफ़ी अच्छी तरह से चली, जिसे कि प्रोड्यूस किया जाने माने एक्टर शाहरुख खान ने अपने ही बैनर Red Chillies Entertainments में। वेल आपको बता दूं जो उसका बजट है वो है तीस करोड़ रुपए। और कलेक्शन की बात आती है तो आज फिल्म के कलेक्शन में हमें बोलते हैं ना ग्रोथ देखने को मिली थी अपने इक्कीसवें दिन, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी बात थी। बीसवें दिन, इक्कीसवें दिन जो इसने कलेक्शन किया शानदार था, यानी कि दो से ढाई करोड़ रुपए का। और इसी के साथ जो फिल्म का कलेक्शन हो चुका था अभी तक वो हो गया था लगभग से लगभग एक सौ चवालीस करोड़ पचास लाख रुपए, जो कि एक आउटस्टैंडिंग कलेक्शन था और वर्डिक्ट मिल रहा था इसको अभी तक सुपर डुपर हिट ब्लॉकबस्टर का। वहीं बात करते हैं लिस्ट की दूसरी फिल्म यानी कि दी बिग बुल को लेकर, जो कि है हार्दिक मेहता स्टोरी, या फिर ये कहें बायोपिक कह सकते हो भाई, जिसने कि बोलते हैं ना हार्दिक मेहता। हार्दिक मेहता एक ऐसा नाम है जो कि हर कोई जानता है, खासतौर पे ट्रेडर बंदा। वेल फिल्म को लेकर बात करें तो फिल्म रिलीज़ हुई थी डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर। यही फिल्म की खासियत थी और बस यही कारण था कि हार्दिक मेहता बोले तो Abhishek Bachchan चल पड़े। जी हाँ, अब उनको ट्रेंड में मिल रहा है और सुपरस्टार बताया जा रहा है बॉलीवुड का। देखते हैं गाइस उनकी जो अपकमिंग फिल्म है दसवीं क्या कमाल करती है। वेल बात करें बिग बुल को लेकर तो उसका बजट था महज पैंतालीस करोड़ रुपए और इस फिल्म ने अपने बीसवें दिन जो कलेक्शन किया था वो था कम से कम तीन करोड़ का, जिसके बाद जो कलेक्शन हो चुका था बिग बुल का वो हो चुका था कम से कम एक सौ पचपन करोड़ प्लस, जो कि अपने आप में बहुत ही बढ़िया और आउटस्टैंडिंग बात थी। वेल आपकी क्या है राय Bob biswas और दी बिग बुल को लेकर, आप क्या कहना चाहोगे? कमेंट में आपकी राय मेंशन कीजिएगा। Well bye bye, take care.